Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास का नाइन्थ चैप्टर संविधान निर्माण में राजस्थान का योगदान। तो चैप्टर मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया था, यदि किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा है तो सबसे पहले चैप्टर को पढ़िएगा, और यदि टाइम नहीं है आपके पास तो इस क्वेश्चन आंसर सीरीज से जुड़िए, इसके हर एक क्वेश्चन को इतने अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो राजस्थान लेवल पर। तो आज हमारा जो चैप्टर है संविधान निर्माण में राजस्थान का योगदान, तो ये polity की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। संविधान से क्वेश्चन जो है वो हमेशा ही आता है। तो क्लास छोटी है फिर भी इसे इग्नोर नहीं करना है। जो बच्चे 1st grade की तैयारी कर रहे हैं उन्हें 6 से लेकर 12 तक की बुक, जो बच्चे 2nd grade की कर रहे हैं उन्हें भी 6 क्लास से 12th क्लास तक की जो बुक्स हैं उन्हें बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, रट लेना है। और REET के जो बच्चे जो भी आगे तैयारी करेंगे उन बच्चों को 6 से 10th तक की ही करनी है केवल, ठीक है, 10th के आगे उनको करने की जरूरत नहीं है। लेकिन चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर हैं, मैंने एक पैराग्राफ में जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो सभी आप लोगों को यहाँ प्रोवाइड करवाए हैं। जो बच्चे नोट करना चाहें नोट भी कर सकते हैं। तो लेकिन आपको इनको बहुत अच्छे से याद रखना है, वीडियो को बार-बार सुनना है जिससे कि आपको चीज़ें याद हो जाएं। तो यदि किसी बच्चे ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो करिएगा, जो भी आगे वीडियोस आएंगे वो आप लोगों को प्राप्त हो जाएंगे। तो सब्सक्राइब के बाद जो है वो मैं जल्दी से नहीं बोलती हूँ क्योंकि मन होता है बच्चे का, यदि करे तो कर ले, ठीक है। लेकिन मेरा बस ये बोलना है आप लोगों के लिए कि जो नेक्स्ट वीडियो आता है वो आप लोगों तक तभी पहुंच पाएगा, उसका नोटिफिकेशन तभी मिलेगा आप लोगों को जब आप सब्सक्राइब करेंगे और जो बेल बटन है उसको प्रेस कर लेंगे, तभी आपको सूचना मिल सकती है, अदरवाइज आपकी मर्जी है। क्वेश्चन 1 देखिए, आवश्यक नियमों व कानूनों का संग्रह जिनके आधार पर किसी संस्था या देश का संचालन किया जाता है क्या कहलाता है? तो ऐसे आवश्यक नियम कानून जिनके आधार पर कोई संस्था हो या देश हो तो वह संचालित किया जाए तो वह कहलाता है संविधान, ठीक है, याद रखेंगे। भारतीय निर्माण, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत के संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा बनाने की मांग कब की थी? तो कब की थी? 1935 ईस्वी में पहली बार आधिकारिक रूप से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत के संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा होगी ऐसी मांग की थी। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, मांग कब की थी और घोषणा कब हुई थी।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थ्री है, संविधान का निर्माण चुनी हुई संविधान सभा द्वारा किया जाएगा। तो ये घोषणा जो है वो किसने की थी? ये घोषणा 1938 ईस्वी में जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ठीक है। संविधान के लिए जो मांग है संविधान सभा की, वह सबसे पहले 1935 में की गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू जो हैं उन्होंने सबसे पहले घोषणा की थी कि संविधान का निर्माण जो होगा वो चुनी हुई संविधान सभा द्वारा किया जाएगा, बाहरी कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। कैबिनेट मिशन के अनुसार संविधान सभा का गठन कब किया गया? तो कैबिनेट मिशन के अनुसार संविधान सभा का गठन 1946 में किया गया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई व अध्यक्ष किसे बनाया गया? संविधान सभा की पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को और उस वक्त जो है कोई डिसाइड नहीं कर पाया था कि अध्यक्ष किसे बनाया जाए, तो यहाँ पर स्थायी न बनाकर अस्थायी अध्यक्ष जो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे सच्चिदानंद सिन्हा, इनको बनाया गया। कोई भी चीज होती है तो सबसे पहले जो है वो बड़ों को ही बोला जाता है, तो यहाँ पर स्थायी अध्यक्ष जो है नहीं चुना गया, सबसे पहले अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया। उसके बाद की जो प्रक्रिया हुई उसमें स्थायी अध्यक्ष चुना गया। संविधान सभा से क्या अभिप्राय है? संविधान सभा से क्या अभिप्राय है? तो जनता के प्रतिनिधियों की वह सभा जो संविधान का निर्माण करती है उसे ही कहा गया संविधान सभा। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे निर्वाचित किया गया? संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे निर्वाचित किया गया? तो अब यहाँ निर्वाचन हुआ जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं इन्हें स्थायी अध्यक्ष चुना गया। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति यानी कि जो ड्राफ्ट बनाया गया संविधान का, तो उसकी जो समिति बनाई वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, ठीक है। उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया? जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया? 13 दिसंबर 1946 को। संविधान निर्माण में कितना समय लगा? तो देखिए संविधान निर्माण जो हमारे सामने आया तो उसके निर्माण में बहुत समय लगा, इसमें दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा। संविधान को कब स्वीकृत और अंगीकार किया गया? संविधान को कब स्वीकृत और अंगीकार किया गया? तो 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ और देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे स्वीकृति मिली। यहाँ पर ये बनकर तैयार हो गया और अभी ये लागू नहीं हुआ था।
भारत का संविधान कब लागू किया गया? तो इसे लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। और 26 जनवरी ही डेट क्यों चुनी गई? तो चैप्टर जब मैंने आपको पढ़ाया था तो डिटेल में ये सारी चीजें समझाई थी। संविधान दिवस कब से मनाया जाने लगा? तो संविधान जो लागू हुआ है वह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, लेकिन हम संविधान दिवस मनाते हैं 26 नवंबर से। 2015 से प्रतिवर्ष 26 नवंबर को हम मनाते हैं संविधान दिवस। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखेंगे कि संविधान बनकर तैयार हुआ, अंगीकार हुआ, स्वीकृत हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, और वहीं संविधान दिवस 2015 से हम लोगों ने मनाना शुरू किया है और हर 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 14 है, संविधान सभा में राजस्थान के सदस्यों के नाम जो राजस्थान के ही सदस्य थे। तो यहाँ क्वेश्चन ये पूछा गया है कि संविधान सभा में राजस्थान के उन सदस्यों के नाम बताने हैं जो यहाँ के मूल निवासी थे। तो आंसर देखिए, मुकुट बिहारी लाल भार्गव अजमेर मेरवाड़ा से, गोकुल लाल असावा शाहपुरा भीलवाड़ा से, बलवंत सिंह मेहता उदयपुर से, माणिक्य लाल वर्मा उदयपुर से, जय नारायण व्यास जोधपुर से, रामचंद्र उपाध्याय अलवर से, दलेल सिंह कोटा से, सरदार सिंह खेतड़ी से, राज बहादुर भरतपुर से, जसवंत सिंह बीकानेर से और हीरालाल शास्त्री जयपुर से। तो कैसे भी इनको याद रखना है इन 11 सदस्यों के नाम जो कि राजस्थान के मूल निवासी थे, संविधान सभा में शामिल हुए थे। संविधान सभा के सदस्य जो राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे, तो ऐसे सदस्य जो राजस्थान के मूल निवासी नहीं थे और राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे और संविधान सभा के सदस्य बने। तो इनमें देखिए चार सदस्यों के नाम हैं, सर वी टी कृष्णमाचारी, तो ये जयपुर रियासत में प्रशासनिक अधिकारी थे। सी एस वेंकटाचारी जोधपुर, सरकार सरदार के एम पन्निकर बीकानेर रियासत से, सर टी विजय राघवाचार्य उदयपुर रियासत से थे। तो ये लोग जो हैं राजस्थान के मूल निवासी ना होकर राजस्थान की रियासतों में प्रशासनिक अधिकारी थे। यहाँ सर वी टी कृष्णमाचारी जो थे ये तमिलनाडु राज्य के रहने वाले थे, वहीं वेंकटाचारी कर्नाटक राज्य के थे। पन्निकर जो थे ये कहाँ के थे? केरल के थे, नाम से ही समझ में आ रहा है पन्निकर जो है केरल के, और विजय राघवाचार्य जो थे ये भी तमिलनाडु के थे।
नेक्स्ट देखिए, भारत के संविधान की मूल प्रति में दर्शाने वाले 22 चित्रों का निर्माण किसने किया? भारत के संविधान की मूल प्रति में दर्शाने वाले 22 चित्रों का जो निर्माण वह किसने किया? तो चित्रकार नंदलाल बोस ने किया था। तो आज हम यहीं तक करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे क्वेश्चन करेंगे। Thank you.